सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटूब चैनल को और दबाईए बैल आइकन ताकि आप आसके हमारी आने वाली वीडियो बढ़े ही असानी से दोस्तो अगर आप चाहे तो हमारा पेड कोर्ष भी जोइन कर सकते हैं इसके अदर आपको ओल टैन यूनिट के स्टडी नोट्स मिलेंगे वीडियो मिलेंगे एड फरी दो हजार बारा से लेके जून 2020 तक कोशन पेपर मिलेंगे टोपिक वाइज कोशन भी मिलेंगे आज तक जैसे कि research के जो कोशन आए वो लग है teaching के लग है कमिली किसन के अलग है और most repeated होने वाले कोशन के बारे में आपको वीडियो दी जाएंगे पलस में नोट्स दी जाएंगे और दोस्तो अभी ओफर चल रहा है happy new year offer चल रहा है अगर आप 3 महीने के लिए जोइन करना चाहते है तो 399 रुपे में जोइन करना चाहते हैं और 699 रुपे में ये kours जोइन कर सकते हैं और दोस्तो हैपि नियुएर के बाद में ये इस kours की face बढ़ने वाली है तो जल्दी से जल्दी किसी भी दोस्त को अगर ये kours जोइन करना है तो आप हमें whatsapp no.8053124204 पे हमें message कर सकते ह और लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा थैंक्यू दोस्तो हैलो नमस्कार दोस्तो मेरा नाम रहतास निमी है और आप सभी का स्वागत है हमारे यूटूब चैनल निमीजी नेट पर दोस्तो सुबह हमने करवाया था कि डैसिमल से हम बाइनरी में और हेक्जा डैसिमल में किस तरह ऐसे कनवर्ट करते हैं लेकिन इसमें काफी दोस्तो को काफी प्रोब्लम आ रही है वो कनफ्यूज हो रहे हैं तो आज हम दोबारा से ये वीडियो करने वाले हैं और इसमें हम दोनों तरीके बताएंगे यानि कि डैसिमल से हम बाइनरी में कैसे कनवर्ट करते हैं और बाइनरी से फिर दोबारा डैसिमल में कैसे कनवर्ट करते हैं ये वीडियो देखना दोस्तो हमारे लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है क्योंकि इस में से आज तक बहुत से question आ चुके हैं तो ये वीडियो आप पूरा देखना हो ध्यान से देखना हो तो चलिए दोस्तों हम सबसे पहले जो आज की वीडियो की है उसी को लेके चलते हैं कि जैसे decimal जो number होता है हमारा decimal को हम binary में किस तरह से convert करते हैं तो उसका formula क्या है और देखिए सबसे पहले क्या होता है कि हमारे अंदर confusion आता है कि हम दो से गुणा करनी है या दो से divide करना है यह हमारे पास confusion आता है ठीक है अब यह देखिए सबसे पहले हमारे पास है decimal decimal का मतलब है कि जो दसमलों जो होता है उसे हम कहते हैं और हमें क्या देखना है दोस् तो यानि कि जिसका बेस दो हूव ठीक है जैसे कि मैं मार्ण कि चलता हूँ जैसे हम लिख लेते हैं देखिए, तो सबसे पहले आपको पता चल गया होगा कि हमें डिवाइड करना है, तो इसके लिए सबसे पहले हम यहाँ पे इस तरीके से LCM लेते हैं उस तरह से हम यहाँ पर यह table बना लेंगे और 13 लिखेंगे और 13 को फिर 2 से divide करेंगे अब divide करने का जो तरीका है वो थोड़ा सा difference है इसके अंदर दोस्तों इसके अंदर हम देखते हैं कि सबसे पहले जो 13 है वो 2 की किस table तक जाता है तो यह हमें पता है कि 2 चीके 12 ठीक है अब यहाँ पर देखिए जब हम ने 6 पर यह table लेके गए तो कितना सेस हमारे बचा तो यह ऐसे रखेंगे और जो सेस हमारे पास बचा है कैली जो बचा है वो हम यहां पे लिखेंगे एक हमने यहां पे लिख दिया और उसके बाद में दोबारा फिर दो से हम इसे डिवाइड करेंगे तो फिर जाएगा दो तिया छे ठीक है और अब हमारे पास कितना सेस बचा दोस्तों हमरे पास एक बच गया और यहां तक हमने कर लिया अब देखिए अब इसे और आगे करने की जरूरत नहीं है क्योंकि अब जो एक है यह यह दोबारा से अपना इससे डिवाइड नहीं हो रहा दो से तो अब हम क्या करेंगे मैंने आपको बताए था कि नीचे से लेक और उपर तक हम लिखते हैं तो इसका जो क्या होगा एक मिनट यहां पर लिख लेते हैं वन वन जीरो और वन यह इसका अंसर हो जाएगा दोस्तों यानि कि डैसिमल को डैसिमल 13 को जब हम बाइनरी में कनवर्ट करेंगे तो क्याएगा वन वन जीरो वन इसका अंसर आ जाए करके और अब हम दोस्तों इसका उल्टा करने की कोशिश करते हैं देखिए मैं आपको अगला कोशन दिखाता हूं उससे आपको बिल्कुल असानी से समझ में आ जाएगा अब देखिए अब यही सवाल है यानि की 1101 को हमें डैसिमल में करना है यह कि बाइनरी को जब हम डैसिम के अंदर कनवर्ज करना हो तो वहां पर हमें मल्टिपलाई करना होगा और वह हमें देखना कि पहले हमारे पास बाइनरी है तो 2 से मल्टिपलाई करना है उक्तल है तो 8 से 16 से उसको मल्टिपलाई करना है तो यहां पर हमें पता चल रहा है कि बाइनरी है बाइनरी के अंदर 2 बेस होता है तो अब 2 से इसको multiply करेंगे अब देखते हैं यह question किस तरह से होगा तो इसमें हम सबसे पहले यह यह दोस्तों यह number लिख लेते है 1101 इसमें लिख लिया और उसके बाद मैंने आपको बताया था कि इसके अंदर 2 की power लिखते जाएंगे अब देखते कि सबसे पहले अब हम देखते कि 2 की power 0 क्या होती है हमेशा आप याद रखना किसी भी number की power जब 0 होती है तो उसका answer होता है 1 अब देखे 2 की power 1 क्या होती है वो 2 होता है और 2 को जब हम 0 से गुना करेंगे तो वो 0 ही आएगा चलिए मैं यहाँ पर लिख लेते है 2 की power 1 यानि की 2 आगया 2 की power 2 होती है तो 2 दू नहीं 4 हो गया और यहाँ पर 2 की power 3 है तो यह हो गया 8 हो गया ठीक है अब देखेए अब हमें क्या करना है यह जो है और यह जो है इन दोनों को हमें multiply करना है अब देखें multiply करते हैं अब 1 को 1 से multiply करेंगे तो 1 आ गया अब 0 को 2 से multiply करेंगे तो 0 आ गया अब इस 1 को इस 4 से multiply करेंगे तो 4 आ गया और अब इस 1 को 8 से multiply करेंगे तो 8 आ गया ठीक है अब हमें क्या करना है अब जो ये आया है हमारे पास 8, 4, 0, 1 इन सभी को हमें पलस करना है अब देखे 8 जमा में 4 जमा में 0, जमा में 1 यह कितना होता है 8 और 4, 12 और 1, 13 यह क्या है दोस्तों अपना अंसर यह आ गया 13 इसका अंसर आ गया अब देखें बाइनरी को जब हम decimal में convert करते तो 13 आ गया और हमने जो उपर जो question किया था उसके दिनर किया था कि जो decimal number 13 था उसको जब हम convert करते तो वो आ रहा था 1101 इसका answer आ रहा था तो हमने देखे दोस्तों यहाँ पे दोनों ही करके देख लिए हैं एक minute यहाँ पे हमने दोनों ही करके देख लिए 13 को हमने binary में convert करके देख लिया है decimal को binary में और फिर binary को हमने दोवारा से फिर decimal में convert करके देख लिया है दोस्तों अब हम बात करते हैं कि decimal number 2761 को हम hexadecimal number में किस तरह से convert करेंगे अब देखे जहाँ पे हमारे पास hexadecimal नंबर की बात आते हैं तो वहाँ पे हम किस से डिवाइड करते हैं 16 से डिवाइड करते हैं अब देखें 16 से डिवाइड करने का तरीका भी हम इसे देख लेते हैं ये भी दोस्तों बिलकुल असान है हमें पस थोड़ा सा ध्यान देने की आवशकता है अब दिखिए सबसे पहले हम इसको उसी फॉर्मेट में लिखेंगे इस तरीके से हम इसको लिख लेते हैं 2761 यहाँ पर हमने लिख लिया और इसे डिवाइड करना है हमें 16 यानि कि 16 से हमें डिवाइड करना है 172 को जब हम 16 से मल्टिप्लाई करते हैं तो हमारे पास 2752 आता है दोस्तों ठीक है 2752 यहाँ पर मैं लिख लिखता हूँ 2752 हमारे पास आता है और अब देखे 2752 इस में से जब हम माइनस करते है 271 में से माइनस करते तो 9 हमारे पास सेस रहे जाता है ठीक है और आगे हम देखते आगे किस तरीके से होगा एक मिनित मैं इरेज कर लेता हूँ ये ताकि हमें दिक्कत ना आई दोस्तों अब यहाँ पे हमारे पास 9 केरी रहे जाएगा ठीक है और अब हम देखते कि 16 को हम किस से मल्टिप्लाइ करें कि 172 के करीब आज है तो 16 को जब हम 10 से मल्टिप्लाइ करते तो 160 आजाता है और यहाँ पे हमारे पास जो कह रही है दोस्तों वो 12 रह जाता है 12 जो कह रही है हमारे पास रह जाता है अब देखिए यह जो 10 है यह 16 से और ज़्यादा डिवाइड नहीं हो रहा तो यहीं से हमारा जो answer वो बनना start हो जाता है अब देखिए हम दोबारा इसको नीचे से लेके ऊपर लिखेंगे यही हमारा pattern रहता है हमेशा और अब देखिए हम किस तरीके से लिखेंगे सिंपल तरीके से लिखेंगे सबसे पहले हम यहाँ पे हमने 10 लिख लिख लिया बारा लिख लिख लिया ठीक है अब देखिए हम इसे नीचे से लेके उपर तक लिखते हैं यहां से हम ऐसे लिखेंगे अब देखिए यहां यहां गया सबसे पहले हमारे पास 10 आ गया फिर 12 आ गया और फिर 9 आ गया ठीक है और अब आप मेरे को यह बताईए कि जो 9 होता है हेक्जर डेसीमल नमबर में वो किसके इकवल होता है 10 किसके इकवल होता है और 12 किसके इकवल होता है तो इसके अंदर क्या होता है कि जो 9 नमबर होता है वो 9 तर 9 के इकवल ही होता है लेकिन जो 10 होता है उसे हम A के इकवल मानते है और जो 12 जो होता है दोस्तों वो होता है हमारा C के equal होता है तो हमारा जो final answer आएगा वो आएगा हमारे पास AC9 हमारा ये answer आ जाएगा दोस्तों तो इस तरीके से हम बिलकुल असानी से इसमें कर शकते हैं और अब हम देखते हैं दोस्तों कि ये जो हमारा hexadecimal number AC9 आया है इसको दोवारा से decimal में हमें convert करना हो तो हमें क्या करना होगा दोस्तों अब हम बात करते हैं कि hexadecimal number AC9 को हम decimal number में किस तरह से convert करते हैं तो इसका थोड़ा सा ध्यान से देखना दोस्तों थोड़ा सा यह टीपिकल हो सकता है सबसे पहले AC9 यहाँ पे लिखते हैं और हमें यह पता होना चाहिए कि हमें किस से multiply करना है exact ACML नंबर है मतलब 16 से हमें इसे multiply करना है तो AC9 लिख लिए तो AC9 को सबसे पहले real जो value है उसके अंदर convert करना पड़ेगा A का मतलब होता है दोस्तों हमारे पास 10 होता है वो मैंने अभी आपको बताया था C का मतलब होता है 12 और 9 का मतलब 9 हो गया ठीक है यानि कि 10, 12, 9 हमारे पास visit आगी AC9 की तो इसे हम अच्छे से लिख लिख लिते हैं 10, 12 और 9 अब हमें hexadecimal number है और decimal में convert करना है तो 16 16 से हमें multiply करना है तो 16 16 हम यहां पर लिख लिख लिखते हैं और उसके बाद इनकी power लगाते दोस्तों 0 power 1 power 2 power ठीक है अब देखे 16 की power 0 होती है 1 के equal और 16 की power 1 होती है 16 16 की power 2 होती है 256 होती है हमारे पास ठीक है और अब हम बात करते हैं कि अब इनको और इनको हमें multiply करना यह मैंने आपको बताय आगया और जब हम 16 को दोस्तो 12 से multiply करेंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास अभी एक minute देख लेधे यह आता है हमारे पास 192 आ गया हमारे पास और फिर देखि 10 को जब हम 256 से multiply करते तो 2560 ये हमारे पास आ गया अब देखि इन 3 को जब हम multiply करते तो देखते, sorry, अब 3ों को हम plus करते तो हमारे पास क्या आता है, ये हमें देखना है, अब देखी, तीनों को आप हम plus करके देख सकते हैं अपनी copy के अंदर, मैं calculator है मेरे पास उसके अंदर मैं plus करके देखता हूं ये कर लिया मैरे plus और plus में 9 और कर लेते हैं तो ये वही आया दोस्तों हमारे पास 2761 यानि कि इन तीनों को जब हम plus करेंगे तो 2761 हमारे पास answer आ गया तो दोस्तों यहां पर आप बिल्कुल असानी से देख सकते हैं कि hexadec decimal से decimal में किस तरह से convert करेंगे और decimal में हो तो hexadecimal से किस तरह से convert में करेंगे तो यह पूरा का पूरा मैंने दोनों तरीके से आपको करवा के दिखा दिया है अब आप सभी दोस्तों के लिए मैं एक काम देके जा रहा हूँ या आप सभी दोस्तों को करना है करके देखना अगर किसी को कोई प्रोब्लम आए तो हमें बताईए हमारा सबसे पहला कोशन है कि डैसिमल नंबर 593 को हमें ओक्टल के अंदर कनवर्ट करना है ठीक है और फिर हमें जो ओक्टल नंबर आए 1121 इसको दोवारा से डैसिमल में कनवर्ट किस तरह से करेंगे यह हमें बताने यह दोनों कोशन आपको करने और अगर किसी को कोई दिक्कत आए तो वो हमें जरूर बताना आप हमें कमेंट वोक्स के जरी बता सकते हैं या फिर हमें वाट्सक के जरीए बना सकते हैं तो आज के लिए व striving में दोस्तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगे तो यह लायक कीजिए और दोस्तों अभीत तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और घंटी का बटन जरूर्द वाइए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियोज को सानी से देख सके थेंकियो दोस्तों